Welcome to Fantasy Council. आगाज होने वाला है एक ऐसी सीरीज का जिसमें हम सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाले हैं। जिस सीरीज का आप सभी को बेसब्री से इंतजार था वो सीरीज आ गई है, विमेंस प्रीमियर लीग। और जब हम वुमेन्स क्रिकेट की बात करते हैं ना, तो हम सब जानते हैं कि Fantasy Council से ऊपर ना तो किसी की teams होती है, ना ही किसी की प्रेडिक्शंस होती है। आज का मैच जो चिन्ना स्वामी स्टेडियम में खेला जाएगा, एक तरफ रहने वाली है हरमनप्रीत की मुंबई इंडियंस और एक तरफ रहने वाली है Meg Lanning, the most successful captain की दिल्ली कैपिटल्स। चिन्ना स्वामी के मैदान पर जहां पे रन बर से भीगे चुनर वाली बेंगलुरु का मैदान, शाम के साढ़े सात बजे का मुकाबला और होने वाला एक ऐसा घमासान जिसमें बहुत मजा आने वाला है, आपको भी और मेरे को भी। क्यों? जब भी डब्ल्यूपीएल की बात होती है आपको पता है हम लोगों ने पिछले सीजन में कितना प्रॉफिट कमाया था, और आज सीजन की स्टार्टिंग होने वाली है पिछले डब्ल्यूपीएल की फाइनलिस्ट मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स। हालांकि उस फाइनल को मुंबई ने जीत लिया था। और जब हम डब्ल्यूपीएल की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं वुमेन्स क्रिकेट में Fantasy Council से ऊपर कोई नहीं है, ये चीज मैं क्लियर कर देता हूं। हाल ही में मैं दिल्ली कैपिटल्स की सभी प्लेयर से मिला था, अगर आप देखें, जिनमें से मैंने कुछ प्लेयर से वार्तालाप करी, बहुत सारे हिडन चीजें जानी इनके बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मेरी बात हुई राधा यादव से, मैंने जेमिमा रॉड्रिक्स और मेग लैनिंग सबसे एक बेहतरीन पॉडकास्ट किया जो जल्दी आप लोगों के लिए लाइव हो जाएगा, और जब आप उसको देखेंगे तो आपको बहुत मजा आने वाला है, क्योंकि हिडन ऐसी चीजें निकाल के लाया हूं जो सिर्फ इस मार्केट में अब हमें पता है, और अगर मुझे पता है तो आपको भी पता है। तो आज के मैच में क्या होगा सब कुछ शेयर करने वाला हूं, बने रहना है पूरी वीडियो में। सबसे पहले लाइक और कमेंट कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस वीडियो में एक हिडन गिव अवे है जो आपको दे सकता है दस हजार रुपए का पेटीएम कैश। तो दस हजार रुपए पेटीएम कैश जीतने के लिए आपको क्या करना होगा, वीडियो देखो, सब बताता हूं, एकदम अभी सब बता दूंगा तो मजा कैसे आएगा। हम चलते हैं आगे की तरफ। पीएसएल चल रही है, पाकिस्तान की सस्ती लीग, उसमें टीम में डालता हूं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की भी एक सीरीज चल रही है जिसमें आपने देखा होगा मैंने जीते थे पैंतीस लाख रुपए, thirty five lakhs in a single match. कैसे, वो टेलीग्राम पे आप जाके देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना Fantasy Council का, जहां पे आपको स्मॉल लीग टीम मिलती है, पर्सनल गाइडेंस दे रहा हूं, डेली फ्री गिव अवेज दे रहा हूं, वो भी एकदम फ्री, आपसे एक रुपया नहीं लिया जाएगा। और ज्वाइन कैसे करना है ये भी बता देता हूँ। जिस वीडियो को आप देख रहे हैं उसके कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, उस पिन कमेंट में जाइए, टैप करिए, लिंक मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल का और ज्वाइन हो जाइए। ज्वाइन होने के बाद पैसा कमाओ, सब जानते हैं, सीधी सीधी। अब करते हैं दिल्ली कैपिटल्स के लाइनअप की बात। अगर आप दिल्ली कैपिटल्स का लाइनअप देखेंगे ना, स्ट्रांग नजर आता है, लेकिन इक्का दुक्का चेंजेस भी मुझे हंड्रेड परसेंट नजर आ रहे हैं टीम में। ओपनर रहने वाले हैं मेग लैनिंग, शेफाली वर्मा, ये दोनों ओपन करेंगे। मारिजाने कैप और जेमिमा रॉड्रिक्स। अब आप यहाँ पे एक चेंज नजर आ रहा होगा एलिस कैप्सी का, एसी।
एलिस कैप्सी अगर ये मैच खेलती है तो किसको रिप्लेस करेंगी, या तो एनाबेल सुथरलैंड को या फिर जेस जोनासन को। और पिछली टेस्ट सीरीज जो अभी ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच में हुई है, उसमें हमने एक चीज नोटिस करी थी कि मारिजाने कैप नहीं खेली थी क्योंकि वो इंजर्ड थी। तो अगर इंजरी सही हो गई है तो कैप आपको ये मैच खेलती हुई नजर आएंगी, अगर इंजरी सही नहीं हुई है तो एलिस कैप्सी यहाँ पे आ जाएगी। बाकी अगर एलिस कैप्सी को कैप के साथ खिलाना होगा तो सुथरलैंड या फिर जेस जोनासन, किसी एक को ड्रॉप करना होगा दिल्ली कैपिटल्स को। उसकी टेंशन मत लेना, वो आपको पता चल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे किस बंदी को वो रिप्लेस कर रही है। फिर आती है शिखा पांडे, फिर इनकी कीपर आती है तानिया भाटिया, पूनम यादव और साथ ही साथ अगर आप देखेंगे अरुंधति रेड्डी, जिन्होंने पिछले टूर्नामेंट में बॉलिंग और बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्मेंस दी थी, और राधा यादव जिन्होंने फाइनल में क्या बैटिंग करी थी। पूछा था मैंने राधा से सवाल कि भाई क्या खा के उतरी थी आप बैटिंग पे जब आपने बारह गेंद में सत्ताईस रन मारे थे, उसका क्या जवाब मिलेगा वो आपको पॉडकास्ट में पता चलेगा। आगे चलते हैं, तो ये लाइनअप रहने वाला है जिसमें लोअर ऑर्डर में आपको नजर आ रही है तानिया, पूनम, अरुंधति और राधा यादव। मिडिल ऑर्डर में नजर आएंगी एनाबेल सुथरलैंड, जेस जोनासन। और आपको मैं एक और चीज बता देता हूँ कि हो सकता है शिखा पांडे को नीचे भेज के तानिया भाटिया को ऊपर कर दिया जाए, लेकिन परफॉर्मेंस देखी जाए, लास्ट टाइम की बैटिंग देखी जाए तो तानिया भाटिया से ज्यादा बैटिंग हुई नहीं थी ऑनेस्टली स्पीकिंग। अब देखते हैं इनके स्टैट्स कैसे हैं, कैसा खेलते हैं इस मैदान पे, चिन्ना स्वामी पे। जो भी वैसे इनका कोई क्रिकेट है नहीं, कभी डब्ल्यू पी एल जो हुई थी लास्ट टाइम वो पूरी मुंबई में हुई थी, आपने देखा होगा। तो इस वेन्यू को जाने देते हैं, हम बात करने वाले लास्ट पांच मैचेस की और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। बहुत ध्यान से सुनना, ये रिकॉर्ड्स बहुत काम के होते हैं। कभी आप सोचो कि भाई इसको स्किप करें, यही जानना जरूरी है। मेग लैनिंग पिछले डब्ल्यू पी एल की orange cap winner, orange cap हर बार वो बंदा जीत जाता है जो टूर्नामेंट हार जाता है। तीन मैच में एक सौ दस रन, पचपन की एवरेज, और फाइनल का वो रनआउट इधर दुखता है आज, क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स को दो हज़ार आठ से सपोर्ट कर रहा हूं जब वो दिल्ली डेयरडेविल्स भी होती थी। यही धोखा हो रहा है हमारे साथ कि हम थोड़ा सा चूक जाते हैं। इन्होंने मेरी उम्मीद जगाई थी पर बुझ गई, कोई बात नहीं। लास्ट पांच मैचेस देखो कितने गजब गए हैं, सिक्सटी फोर, चार, तीस, बयासी, बाईस। इनफॉर्म लड़की है तो हमेशा इनफॉर्म रहती है। शेफाली वर्मा के तीन मैच में छियालीस रन, पिछले पांच मैचेस अगर आप देखेंगे सोलह रन जीरो विकेट, शतक मार के आई है एक सौ तैंतीस रन, लेकिन ये वो दूसरा क्रिकेट है डोमेस्टिक में मार के आई है। सात रन जीरो विकेट, छब्बीस रन जीरो विकेट, चौंसठ रन दो विकेट इनके नाम में शुमार है। मारिजाने कैप तीन मैच जो इन्होंने खेले बीस रन दो विकेट, इस मैदान पे इन्होंने बहुत क्रिकेट खेली है। तीन मैच में उनहत्तर रन और चार विकेट इनके नाम पे ऑलरेडी हैं। जीरो रन एक विकेट, पिचहत्तर रन तीन विकेट, पचास रन पिचहत्तर रन बीस रन। पिछले पांच मैच में कोई सिंगल मैच मुझे ऐसा नहीं लग रहा है जिसमें ड्रीम टीम में ना हो। फिर हम आते हैं जेमिमा रॉड्रिग्स, तीन मैच में चौंतीस, एवरेज बहुत कम है, नहीं चल पाती है एमआई के खिलाफ। लास्ट पांच मैचेस अड़तीस, बावन, सौ, ग्यारह, एक जो डोमेस्टिक खेली है। एनाबेल सुथरलैंड ये बंदी आपने पहले देखी थी दूसरी फ्रेंचाइजी में, शायद गुजरात जायंट्स की तरफ से खेल रही थी। दो मैच में कुछ नहीं कर पाई, लेकिन लास्ट पांच मैचेस में अगर आप देखेंगे जीरो विकेट अट्ठारह रन, एक विकेट, एक एक विकेट, दो विकेट, तेईस रन, तो बॉलिंग से डिसेंट है। जैस जोनासन तीन मैच खेली, तीन विकेट लेके गई। पिछले पांच मैच में मजा आ जाएगा जब देखोगे। उनतीस रन चार विकेट, एक विकेट, अट्ठाईस रन एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट। कोई भी मैच ऐसा दिख रहा है जिसमें ये विकेटलेस गई हो? मुझे तो नहीं नजर आ रहा। ये इनकी अच्छी परफॉर्मेंस की खासियत है। और ऑस्ट्रेलियन लड़कियां तो ज्यादातर खेलती हैं यार, खेलती है पेलती हैं। तीन मैच में इकतीस रन दो विकेट शिखा पांडे के। फाइनल में ही इन्होंने एक ऐसी बैटिंग करी थी जो बहुत फायदेमंद रही थी। इस मैदान पे भी इन्होंने तीन मैच खेले हैं। लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखेंगे पच्चीस run zero wicket, zero wicket, सत्ताईस run zero wicket, दो विकेट, एक विकेट। सीनियर प्लेयर है शिखा पांडे। अप फ्रंट आके विकेट क्यों ले जाती है? इनके पास एक इन स्विंग बॉलिंग है, वो बहुत फायदेमंद होती है। तानिया भाटिया के तीन मैच में चार रन, पिछले पांच मैच में कुछ नहीं। और ऑनेस्टली बताऊं तो इनको इसलिए खिलाया जाता है ताकि ये कीपर मिल जाए इन्हें। पूनम यादव का एक मैच जीरो विकेट, इस मैदान पे चार मैच में आठ विकेट, पिछले पांच मैच में चार तीन छह एक दो। ये सीनियर वुमेन क्रिकेट खेल के आई हैं जो इनके रिकॉर्ड दर्शा रहे हैं। फिर हम आते हैं अरुंधति रेड्डी पे। दो मैच में एक विकेट लेके गई थी। पिछले पांच मैचेस अगर आप देखेंगे थर्टी टू एक विकेट, इक्यावन रन जीरो विकेट, दो विकेट, पचपन रन दो विकेट, बयासी रन दो विकेट। इन्होंने भी बहुत ज्यादा स्कोर किया है बैटिंग से और एक अच्छी बैटर है, हार्ड हिटर है, मार जाती है स्कोर वगैरह। राधा जी हैं, राधा यादव की बात करते हैं। यादव जी के तीन मैच में सैंतीस रन एक विकेट और ये सैंतीस में से सत्ताईस रन डब्ल्यूपीएल के फाइनल में आए थे। पिछले पांच मैचेस चौबीस रन तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक सौ छह रन एक विकेट, छिहत्तर रन तीन विकेट। तो हम बोल सकते हैं कि दिल्ली कैपिटल्स की जो बैटिंग है बहुत नीचे तक है, बहुत लंबी है। अब हम आते हैं एक ऐसी टीम पे जिन्होंने पिछले सीजन का टूर्नामेंट अपने नाम किया था, एमआई। हेली मैथ्यूज और यस्तिका भाटिया इनकी ओपनर है। यस्तिका भाटिया एक कीपर है और बहुत ही जेन्युइन ऑप्शन है, क्योंकि तानिया भाटिया और यस्तिका भाटिया में आप जाएंगे यस्तिका के लिए तो ऑप्शन एक क्लियर हो जाता है। नेट स्किवर ब्रंट इनके पिछले सीजन के फाइनल की हीरोइन। फिर आती है हरमनप्रीत कौर और अमीलिया कर, पूजा वस्त्राकर। ये जो आप छह बंदियां देख रहे हैं ना, इन्हीं की खाते हैं ये पूरे टूर्नामेंट में, क्योंकि इसमें तीन बड़ी ऐसी ऑलराउंडर हैं, Hayley Matthews, Sciver Brunt, Amelia Kerr. बारह ओवर भी हो गए, मिडल ऑर्डर और ओपनिंग भी बेहतरीन मिल गई। फिर पूजा वस्त्राकर है, इसी वोंग, इसी वोंग ने पिछले सीजन में बड़ा इंप्रेस किया था, हैट्रिक इनके नाम पे थी। फिर आती हैं, यहां से आप इनका नाम पढ़ सकते हैं, अमनजोत कौर। अमनजोत कौर ने पिछले बार विकेट निकाले थे, पता है कब? जब मैच डेड हो गया था, कि मतलब अब पता है मुंबई इंडियंस जीत गई, तो अमनजोत कौर को बॉलिंग दे देते थे। अब इन्होंने लाए हैं कीर्तना को, साइका इशक, जिन्होंने सबसे ज्यादा इंप्रेस किया था मुंबई की बॉलिंग की तरफ से, लेफ्ट आर्म स्पिनर है, बढ़िया बॉलिंग कराती है। और जीती मनी कलिता। अब आपको बताता हूं मुंबई कहां पे फंसती है।
जब ये छह लोग में से दो तीन लड़कियां फ्लॉप होती हैं तब मुंबई फंस जाती है, जैसे दिल्ली ने सबसे पहले मैच में फंसा लिया था। कैसा खेलते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड, एक बार उस पर नजर मारते हैं। और हरमन जैसी सीनियर प्लेयर आपको दिखेंगी बेंगलुरु में भी, जिन्होंने बहुत क्रिकेट खेली है। तीन मैच में पचास रन सात विकेट है हेली मैथ्यूज के। पांच मैचेस देखो पिछले, सत्रह रन दो विकेट, चौदह रन जीरो विकेट, उनतालीस रन एक विकेट, छियालीस रन एक विकेट, बत्तीस रन जीरो विकेट। फिर हम आते हैं यस्तिका भाटिया पे, जिन्होंने तीन मैच में छियालीस रन और सोलह की एवरेज से की है, तो ज्यादा रन नहीं है लेकिन एवरेज ठीक है सोलह की। सोलह, एक सौ इक्यावन, बासठ, चालीस, अड़तीस, ये इनके पिछले पांच मैच के स्कोर। नेट स्किवर ब्रंट तीन मैच तिरासी रन जीरो विकेट, बॉलिंग नहीं कराती है दिल्ली के खिलाफ। इस मैदान पे एक मैच में सत्ताईस रन। लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखेंगे बॉलिंग करा रही है ये पिछले पांच मैचेस में, लेकिन वहां पे इतने विकेट नहीं मिले थे डब्ल्यूपीएल में, क्योंकि ये बॉलिंग नहीं करा रही थी, इनके पास ऑप्शन ही इतने थे। 59 रन एक विकेट, सोलह रन एक विकेट, सतहत्तर, छत्तीस, बत्तीस। ड्रीम टीम की कितनी बार तो कैप्टन निकल गई लड़की। हरमन तीन मैच में इकहत्तर रन, पैंतीस की एवरेज, बहुत गजब रिकॉर्ड्स। इस मैदान पे पांच मैच में अट्ठानवे रन और एक विकेट। लास्ट पांच मैचेस अगर आप देखेंगे ना, तीन छह did not bat, तीन पांच, तो हरमन फॉर्म में बिल्कुल भी नहीं है। अमीलिया कर तीन मैच बाईस रन दो विकेट, चौदह, चौंतीस, पैंतीस, अड़तालीस, तिहत्तर, दो दो, दोनों में जीएल की कैप्टन, चौंतीस रन एक विकेट, चौदह रन दो विकेट। हर बार ड्रीम टीम या तो वाइस कैप्टन है या कैप्टन है, बड़े बड़े प्लेयर खिलाती हैं। पूजा जी, पूजा जी ने तीन मैच में छब्बीस रन एक विकेट, पिछले पांच मैच में दो एक जीरो एक एक, ये है इनके रिकॉर्ड्स। अब आते हैं इनके मिडल ऑर्डर मतलब लोअर ऑर्डर पे, यहां से ये टीम फंसना शुरू होती है। तीन मैच में छह विकेट, बैटिंग नहीं आती लेकिन इस्सी वोंग बल्ले से सही कर देती है। पिछले पांच मैच अट्ठाईस रन दो विकेट, पैंतीस रन एक विकेट, दो रन एक विकेट, ग्यारह रन और तेरह रन। अमनजोत कौर तीन मैच में उन्नीस रन, बॉलिंग से कुछ नहीं, लेकिन पिछले पांच मैचेस में एक सौ छत्तीस, बानवे, चालीस, तेईस, बड़े बड़े स्कोर। कीर्थना तीन विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, ये एक नया एडिशन हुआ है मुंबई इंडियंस की टीम में। साइका इशाक जिन्होंने तीन मैच में तीन विकेट लिए थे, पिछले पांच मैच में ये सात विकेट ले जा चुकी हैं। जिनमत जित क्या नाम है, जिंतीमनी कलिता, बड़ा मुश्किल नाम है, तो जिंतीमनी कलिता का तीन मैच में did not bat, छब्बीस रन, जीरो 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 जीरो। तो हम ये कह सकते हैं एक बंदी हमें ऐसी मिल गई हम जिसे ड्रॉप कर सकते हैं। आगे चलते हैं, अब थोड़ा देखते हैं कि गिव अवे क्या है। इस मैच का गिव अवे बहुत गजब, जैसे हम हमेशा रखते हैं, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट को मिलते हैं सौ रुपए का पेटीएम कैश। ये दस लकी विनर्स रहते हैं, पांच बेस्ट कमेंट्स को हम पांच सौ रुपये देते हैं, लेकिन कौन जो वीडियो को पूरा देखता है हमारे ही सब्सक्राइबर को देते हैं, और लाइक और कमेंट होना चाहिए। अब आप सोचेंगे कि यहाँ पे चीज क्या है, कैच आता है एक नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए के पेटीएम कैश का, कौन जीतेगा ये? वीडियो में मैं कभी भी आपसे एक सवाल पूछूं, सिर्फ एक, दो नहीं सिर्फ एक, उसका जवाब जिसका सही होगा दो लकी विनर्स होंगे जो लेके जाएंगे दस हजार रुपए का पेटीएम कैश। इस चीज का सब लोग ध्यान रखना। तो चलो आगे की तरफ चलते हैं, मैदान की बात करते हैं।
चिन्ना स्वामी स्टेडियम बेंगलुरु का मैदान, एवरेज स्कोर यहाँ पे डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर रहता है। हाईएस्ट टोटल दो सौ तिरसठ है, लोएस्ट टोटल बयासी में, लेकिन ये मेंस क्रिकेट भी काउंट हुआ है। टोटल मैचेस यहाँ पे खेले गए हैं एक सौ पचपन, सिक्सटी नाइन डिफेंड हुए, सिक्सटी नाइन डिफेंड हुए, चौरासी मैच चेज हुए। क्लियरली यहाँ पे चेज को एडवांटेज है, चेज करो मैच जीतो, क्लियर कट। बिलो 150 यहाँ बना है सिर्फ 48 बार, 150, 169, 35 टाइम्स, जो अपने आप में दर्शाता है एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड। अब वुमेन क्रिकेट है तो यहाँ पे आप डेढ़ सौ से एक सौ पैंसठ रन मान के चल सकते हैं, जो चेजेबल भी है। 170 एक सौ नवासी के बीच में 30 बार और 190 से ऊपर यहाँ 42 बार बना है। अब आप समझ जाइए कि भैया यहाँ पे बैटर्स कितने ज़्यादा जरूरी हो जाते हैं। पिछले तीन मैच उठा लेते हैं जो यहाँ पे खेले गए हैं। श्रीलंका बनाती है यहाँ पे 114 रन, साउथ अफ्रीका बनाती है 104। फर्स्ट इनिंग में विकेट्स लेते हैं पेसर्स चार, स्पिनर दो। सेकेंड इनिंग में पेसर्स लेते हैं तीन, स्पिनर तीन। अब हम इस वाले मैच पे आ जाते हैं जो खेला गया था साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड के बीच में विमेंस क्रिकेट में। साउथ अफ्रीका 99 पे ऑल आउट हो जाती है। 26 मार्च का ये मैच था, वुमेन का ही मैच है ये। न्यूजीलैंड वुमेन 100 रन, चेज, मैच खत्म, चेज हो गया। इधर इंग्लैंड वुमेन एक सौ तिरपन बनाती है, बांग्लादेश वुमेन 117 पे रह जाती है। 17 मार्च का ये मैच था। फर्स्ट इनिंग तीन विकेट पेसर्स को, चार विकेट स्पिनर्स को। सेकंड इनिंग चार विकेट पेसर्स को, स्पिनर को एक, सात विकेट पेसर्स लेके जा रहे हैं, पांच विकेट स्पिनर। क्यों? क्योंकि विमेन क्रिकेट में आप ज्यादातर स्पिनर को बॉलिंग कराते हुए देखते हैं, इवन इन डेथ, तो ये फैक्टर है। तो हैं ये चीजें जो ध्यान रखनी होती है। अब इस मैच के बारे में बात करते हैं। फाइनल था, दिल टूटा था दिल्ली वालों का। मेग लैनिंग 35 रन और ये रन आउट, डेढ़ सौ के स्कोर के बीच में डिफरेंस आ गया था कसम से। 11 रन पे शेफाली वर्मा आउट हुई थी, जो नो बॉल थी, दी नहीं गई थी। जीरो पे आउट हुई थी Alice Capsey, Jemimah Rodrigues नौ रन, मारिजाने कैप अट्ठारह, जेस जोनासन ग्यारह गेंद में दो। अब यहां से होता है क्रिकेट शुरू असली। शिखा पांडे सत्रह में सत्ताईस और यहीं पे राधा यादव ने बारह गेंद में सत्ताईस रन की पारी खेली थी, जो दिल्ली को 131 का स्कोर मिला। अब ये चेज करने आते हैं भाई, मेग लैनिंग जैसी कैप्टन कहीं नहीं दिखेगी जो इस स्कोर को भी 19.3 तक ले गई थी। तेरह रन पे हेली मैथ्यूज आउट होती है, चार रन पे यस्तिका भाटिया आउट होती है। फिर उसके बाद एक पार्टनरशिप लगती है नेट स्किवर ब्रंट और हरमनप्रीत कौर की। साठ रन पचपन गेंद में इनके, सैंतीस रन इनके, और अमीलिया करने ना जो दो बाउंड्री मारी थी उससे बैकफुट पे आ गए और दिल्ली ये मैच हार गई। विकेट लेने वाले बॉलर्स थे एक राधा यादव, एक जैस जोनासन। इधर से तीन हेली मैथ्यूज लेके गई थी, दो अमेलिया कर लेके गई थी, तीन लेके गई थी इसी वोंग। ये हुआ था इस फाइनल में। तो चलो अब हम चलते हैं आगे की तरफ। और कहाँ गया मेरा गोल गट्टू?
अब बात कर लेते हैं, सबसे पहले तो जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब करे, इतनी बेहतरीन चीजें ला रहा हूँ यार, तुम लोगों के लिए निकाल के ला रहा हूँ, तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ पे डेली वीडियोस मिलने वाली है। डेली आपका वॉलेट बैलेंस दुगना तिगना चौगना बढ़ेगा। और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। वीडियो को जिसने अभी तक लाइक नहीं करा लाइक करके अब भी छोड़ दो लाइक करके। अब हम चलते हैं कुछ प्लेयर मैचअप्स की तरफ कि भाई ये जो प्लेयर हैं दिल्ली की बैटर्स मुंबई की बॉलर्स के आगे कैसा परफॉर्म करती है। मेग लैनिंग, शबनम इस्माइल की 80 गेंद में इन्होंने पिचानवे रन मारे, दो बार आउट हुई है। हेली मैथ्यूज इक्यावन गेंद में उनतालीस रन और सिर्फ एक बार विकेट दिया हेली मैथ्यूज को। इसी वोंग की सत्रह गेंद में चौबीस रन और एक बार ही अपना विकेट दे के आई है। तो भाई सबको मारा है और तबीयत से मारा है मेग लैनिंग ने। फिर आती है एलिस कैप्सी, अगर ये मैच खेलती है तो भी मैं इसलिए आपके लिए रिकॉर्ड निकाल के लाया हूँ। अमीलिया कर की सोलह गेंद में दो बार आउट हो चुकी है। वहीं शबनम इस्माइल की दस गेंद में छह रन बना के दो बार आउट हो चुकी है। शबनम इस्माइल का क्या सीन है ना, शबनम इस्माइल एक सीनियर बॉलर है, तो हो सकता है इस मैच में इसी वोंग को बाहर करके शबनम को ले आए भाई, लेकिन अगर पिछली परफॉर्मेंस देखेंगे तो रखेंगे ये अपनी टीम में वोंग को ही। मारिज़ाने कैप हेली मैथ्यूज को दो बार अपना विकेट दे चुकी है और एक बार अमीलिया कर का शिकार बन चुकी है। मारा दोनों को ही नहीं है ज्यादा, तो मारिज़ाने कैप बैटिंग में स्ट्रगल करती है बॉलर्स के आगे। फिर आती है एनाबेल सुथरलैंड, हेली मैथ्यूज को एक बार अपना विकेट दिया है, इसी वोंग को दो बार अपना विकेट दे चुकी हैं और शबनम इस्माइल को भी दो बार अपना विकेट ये दे चुकी है। अब हम आते हैं मुंबई की बैटर्स, दिल्ली की बॉलर हेली मैथ्यूज, कैप को चार बार, सुथरलैंड को तीन बार, दो बार जेस जोनासन, ये इनके विकेट्स हैं। तो सबको सर्व किया है बराबर, दो तीन चार, मारा किसी को ज्यादा नहीं है। चौंतीस में छब्बीस, फोर्टी नाइन में फिफ्टी नाइन, अड़सठ में चौवन रन। तो दिल्ली की बॉलर के आगे अगर कोई स्ट्रगल करता है वो हेली मैथ्यूज है। फिर आती है नेट स्किवर ब्रंट, अट्ठाईस गेंद में चालीस रन कैप्सी की, छत्तीस गेंद में इक्कीस रन मारिज़ाने कैप के, जेस जोनासन की बयालीस गेंद में पैंतीस रन और एक बार अपना विकेट दे चुकी हैं। Harman the captain of Indian team as well, Jess Jonassen बयालीस गेंद छप्पन रन एक विकेट, एनाबेल सुथरलैंड छब्बीस बॉल पैंतीस रन दो बार अपना विकेट दे चुकी है। फिर आती है अमीलिया कर, जिन्होंने कैप को एक बार अपना विकेट दिया, एनाबेल सुथरलैंड को भी अपना एक बार विकेट दे चुकी है। अब हम चलते हैं फैंटेसी काउंसिल की प्लेयर्स की तरफ। ग्रैंड लीग है भाई, थोड़ा ग्रैंड लीग के लिए भी सोचो, कुछ ऐसे प्लेयर्स बताता हूँ रीजंस के साथ। की प्लेयर में आती है हेली मैथ्यूज। आप देखो ओवरऑल करियर तो सब छोड़ो जाने देते हैं। हेड टू हेड देखो, तीन मैच में पचास रन भी हैं, सात विकेट है। ये सात विकेट देख के मेरा दिमाग घूम जाता है, जिस वजह से मैं आपको सजेस्ट करूंगा जीएल में रखे अपने पास। फिर आती है हमारी अमीलिया कर, तीन मैच दो विकेट बाईस रन, बैटिंग बॉलिंग दोनों आती है लड़की को, अपनी टीम में रखो। नेट स्किवर ब्रंट, बड़ी प्लेयर, बड़ा नाम, तीन मैच में तिरासी रन और पिछला फाइनल तो सब जानते हैं। जेस जोनासन तीन मैच तीन विकेट, अगर ये खेलती हैं तो ये पेलती हैं, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी, दोनों तरफ से हमें रखना चाहिए। और फिर आती है हमारे पास मेग लैनिंग, तीन मैच एक सौ दस रन, एवरेज पचपन की।
बस मैं क्या ही बताऊं कितनी गदर एवरेज है। नौ मैच में 345 स्कोर किया था 50 की एवरेज से। ऑरेंज कैप की रेस में सबसे टॉप पे थी हमारी दिल्ली की लड़की। सीवीसी सिचुएशन सुनना बहुत ध्यान से। माइट जाने कैप, अगर डीसी फर्स्ट बॉलिंग कर रही होगी तो आप बना सकते हैं अपनी कैप्टन हेली मैथ्यूज। दोनों केसेस में, चाहे एमआई पहले बैटिंग करे चाहे एमआई पहले बॉलिंग करे, लेकिन अगर एमआई पहले बैटिंग करे तो कर को भी आप अपनी कैप्टन बना सकते हैं। चेज में नहीं कहूंगा क्योंकि फिर बैटिंग नीचे आ जाती है, लेकिन फर्स्ट बैटिंग में बैटिंग भी आ जाएगी, बॉलिंग भी मिलेंगे। मेग लैनिंग वीसी सबसे बेस्ट ऑप्शन है अगर आप किसी बैटर को अपना वीसी बनाना चाहते हो। मैं नहीं मानता इससे ज्यादा कोई बैटिंग ऑप्शन में रन बनाएगा। नेट्स की ब्रंट वीसी के लिए ठीक है, कैप्टन नहीं कहूंगा क्योंकि बॉलिंग नहीं करती। और अगर दिल्ली पहले बॉलिंग कर रही है तो Sutherland is a very good option of VC, और आप देखना इन्हीं ऑप्शन में सीवीसी निकलेगी इस मैच की। क्लियर कट वीरो। चलो आगे चलते हैं। तो ये है भाई दोनों की team. Head to head record में मुंबई दो जीत चुकी है, एक जीता है दिल्ली वालों ने। अब यहां से हमें बनानी है अपनी स्मॉल लीग की टीम। MyMaster11 पे लीडर बोर्ड आया एक नया जो आपको यूज करना है। अभी आपको बताता हूं क्या है वो लीडर बोर्ड। अगर आपके पास MyMaster11 ऐप नहीं है तो डाउनलोड कर लो, इससे बढ़िया ऐप आपको कहीं नहीं मिलने वाला, मैं लिख के दे रहा हूँ ये बात। डाउनलोड कैसे करें ये भी बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखा है और साथ ही साथ एक लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में भी पिन किया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड करें और खेलना शुरू कर दें यहाँ पे। अब हम चलते हैं अपना मैच ढूंढते हैं WPL का। थोड़ा लेट है ना, पता है रात के कितने बजे वीडियो बना रहा हूँ भाई साहब, बड़ा लेट हो रखा है। हम्म हम्म हम्म। कहाँ गया ये रहा। और लीडर बोर्ड देखोगे, दिखा रहा हूँ, सुनना बहुत ध्यान से। फर्स्ट प्राइज को गाड़ियां हैं, बहुत मोटी चेन मिल रही है भैया, सोने की जमीनें कट रही हैं, प्लॉट कट रहे हैं, जो मन करे वो ले लो, मोटी चेन मोटा पैसा। अब टीम बनाते हैं। कीपर में यस्तिका भाटिया, बैटिंग में मेग लैनिंग लूंगा ही लूंगा। शेफाली को मैं अभी थोड़ा साइड लाइन कर रहा हूँ, बट दो बैटर हरमन को मैं नहीं लूंगा। ऑलराउंडर कैप, स्कीवर, मैथ्यूज, कर। कैप्सी पे देखना पड़ेगा खेलेगी नहीं खेलेगी। इन तीन ऑलराउंडर में आपको कोई दो दिखेंगी, अब वो कौन सी होगी वो कल टॉस होने के बाद जब लाइन अप आएगा तब पता लगेगा। बॉलिंग में हम रख सकते हैं साइका इशक कराती है अपनी पूरी बॉलिंग। इसी वोंग ने क्या गजब टूर्नामेंट किया था, हमारे हो गए नौ प्लेयर। अब यहाँ पे चलो ऑलराउंडर में, ये तीन में से कोई दो खेलेगी, वो दोनों हम रखेंगे। जैसे मान लो एलिस कैप्सी को अभी मैं बाहर रखता हूँ, जैस सुथरलैंड। ये है मेरी टीम जो आपकी स्क्रीन पे है। ये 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 captain clear cut Hayley Matthews.
फर्स्ट बॉलिंग करेगी मुंबई और बैटिंग करेगी तो वीसी मैं कर को बना दूंगा, या फिर मारिजाने कैप से अच्छी वीसी कोई नहीं है, इनफॉर्म प्लेयर है, दोनों में से किसी को भी आप अपनी वीसी बना सकते हो। कीपर यही रहेंगी, कोई चेंज मेरी इस टीम में होने नहीं वाला है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब हम चलते हैं अपने आखिरी सवाल की तरफ, आखिरी पड़ाव की तरफ। आज आपको बताना है कौन सी प्लेयर, बहुत ध्यान से सुनना, मैन मैन तो नहीं कह सकते, प्लेयर होता है भैया, क्या बुलवा रहे हो मेरे से। प्लेयर ऑफ द मैच बनेगी और वो कितने पॉइंट्स देगी MyMaster11 पे। अगर आपके पास MyMaster11 के पॉइंट्स नहीं होंगे और आपका जवाब सही नहीं माना जाएगा। मैं लिखता हूं, किसे लिखा जाए सबसे ज्यादा point player of the match अगर बनेगी तो यार या तो हेली मैथ्यूज या फिर मैग लेनिंग है, भाई अच्छी है, मेरे को मैग लेनिंग पसंद है तो मैग लिखूंगा और पॉइंट्स लिखूंगा 94 और 87। ये है मेरा जवाब। आप अपना जवाब लिखना शुरू करें, जिसका जवाब सही होगा वो मेरे से लेके जाएगा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का पेटीएम करो। क्लियर बॉयज? चलो कमेंट करना शुरू करो, सब्सक्राइब जरूर कर देना जिसने नहीं करा, और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना फाइनल टीम के लिए।